तो फ्रेंड्स, मेरा नाम REKIB AFREDI है, मेरे चैनल में आप लोग को फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों Food Corporation of India की तरफ से नया नोटिस आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप लोग को लगभग 5043 वैकेंसीज देखने को मिलेगा। इसके लिए all India male female candidate apply कर सकता है। अगर आप भी इंटरेस्टेड है इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखो। मैं इसी वीडियो के अंदर आप लोग को कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचा जाएगा तो आप लोग को नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। तो दोस्तों आपका क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप लोग को पोस्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारी पोस्टों के लिए अभी के टाइम पे अप्लाई हो रहा है। तो दोस्तों आपको गूगल पे सर्च करना है India first job alert dot com, तो आपको यहाँ पे आ जाओगे, नहीं तो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक देखने को मिल जाएगा। ठीक है, फिलहाल हम बात करते हैं दोस्तों एफसीआई की जो पोस्ट है इसके बारे में हम बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये पोस्ट जो है ये ओपन हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों। इसका जो ऑर्गेनाइजेशन नेम है ये एफसीआई यानी कि Food Corporation of India की तरफ से आया है। ठीक है, इस पोस्ट के लिए अप्लाई का जो लास्ट डेट रखा गया है दोस्तों 5 अक्टूबर 2022 तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे टोटल जो वैकेंसीज मिलेगा 5043 टोटल वैकेंसीज मिलेगा। इसका जो पोस्ट का नाम है ये नॉन एग्जीक्यूटिव का पोस्ट है। यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट आप लोग को देखने को मिलेगा। इस पोस्ट के लिए आपको करना होगा ऑनलाइन अप्लाई, जो कि आपके अपने मोबाइल से भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे post wise zone wise vacancy देख सकते हो। जैसे कि ये एक जो है ऑल इंडिया वैकेंसी है, तो यहाँ पे नॉर्थ जोन है, साउथ जोन है, west zone, east zone and north east zone. तो यहाँ पे सभी जोन देख सकते हो, कौन सी जोन में क्या क्या पोस्ट है, कितना क्वालिफिकेशन है, सब कुछ यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे कौन से जोन में कितना पोस्ट है यहाँ पे देख सकते हो। जेई का मतलब है दोस्तों जूनियर इंजीनियर सिविल का जो नॉर्थ नॉर्थन जोन है इसमें आप लोग को 22 पोस्ट देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों जो साउथर्न जोन है इसमें 5 पोस्ट देखने को मिलेगा। वेस्टर्न जोन में 5 पोस्ट, ईस्टर्न जोन में 7 zone and north east zone में जो 9 पोस्ट, यानी कि जो आसाम वगैरह जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया है वो नॉर्थ ईस्ट जोन में आएगा। ठीक है, यानी कि जितना भी स्टेट है आसाम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल, ये जो स्टेट है ये नॉर्थ ईस्ट के अंदर आता है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार खुद चेकआउट कर लेना है, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको कैसे देखना है, यहाँ पे अपना जोन देखना है। जो भी आपका जोन है, शायद आपका जो नॉर्थ ईस्ट जोन है, नॉर्थ ईस्ट जोन का कैंडिडेट यहाँ पे देखेगा। ये जो पोस्ट है इस पोस्ट का यहाँ पे आप देखोगे, ये इस पोस्ट का आप यहाँ पे देखोगे। ठीक है, तो ऐसे आपको चेकआउट करना है। तो यहाँ पे आप टोटल जो पोस्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो, जो नॉर्थन जोन है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा नीचे स्क्रॉल कर लेता हूँ कि आसानी से दिख जाए। जो नॉर्थ एंड नॉर्थ जोन है, नॉर्थ जोन में आप लोग को लगभग दोस्तों twenty three thousand eighty eight post मिलेगा। एंड दोस्तों जो साउथ जोन है इसमें आप लोग को nine hundred eighteen nine hundred eighty nine post देखने को मिलेगा। वेस्ट वेस्ट जोन में आप लोग को सेवन हंड्रेड थर्टीन पोस्ट मिलेगा। एंड दोस्तों ईस्ट जोन में आप लोग को seven hundred sixty eight sixty eight sorry. And दोस्तों जो नॉर्थ ईस्ट जोन है इसमें आप लोग को one hundred eighty five vacancies देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप क्वालिफिकेशन देख सकते हो। तो अगर आप जूनियर इंजीनियर सिविल में अप्लाई करना चाहते हो, यहाँ पे दोस्तों डिग्री इन सिविल इंजीनियर यानी कि सिविल इंजीनियर का डिग्री होना चाहिए, नहीं तो अगर आपके पास डिप्लोमा है सिविल इंजीनियरिंग विथ आपका एक साल का एक्सपीरियंस है तब भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट जो पोस्ट है junior engineer electrical mechanical and engineering का पोस्ट। इसमें दोस्तों जो क्वालिफिकेशन चाहिए डिग्री इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है तब भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप डिग्री इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका diploma in electrical engineering with one year का एक्सपीरियंस है तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यानी कि इन तीनों में, इन यहाँ पे जो भी दिखाई रहा है इनमें से कोई भी अगर आपका क्वालिफिकेशन है तब भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट जो है ये स्टेनोग्राफर ग्रेड टू का पोस्ट है। यहाँ पे असिस्टेंट जो grade three sorry stenographer grade three का जो पोस्ट है इसमें जो क्वालिफिकेशन चाहिए बैचलर डिग्री यानी कि बैचलर डिग्री इन इंग्लिश, यानी कि इंग्लिश आपका मेजर सब्जेक्ट होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना पड़ेगा। एंड दोस्तों आपका टाइपिंग टेस्ट भी होगा जो कि यहाँ पे लिखा गया है, आप देख सकते हो फोर्टी वर्ड्स पर मिनट, एक मिनट के अंदर आप लोगों को फोर्टी वर्ड टाइप करना होगा एंड और एंड एट्टी वर्ड्स पर मिनट ये आपका टाइप करना होगा जो स्टेनोग्राफर जो लैंग्वेज है उसमें, ठीक है। एंड दोस्तों दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री जनरल का जो पोस्ट है इसमें आप लोग का बैचलर डिग्री होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से विथ आपका, अगर आपका यानी कि नॉर्मल ग्रेजुएशन विथ कंप्यूटर का नॉलेज आपका है तब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो जो कि असिस्टेंट ग्रेड थ्री का पोस्ट है, ठीक है। एंड दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री अकाउंट का जो पोस्ट है इसमें आप लोग को डिग्री कॉमर्स में होना चाहिए विथ आपका कंप्यूटर यूज करना आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल का पोस्ट है, इसमें बीएससी इन एग्रीकल्चर है तभी अप्लाई कर सकते हो। अगर आपका नहीं है तो बीएससी विथ एनी यहाँ पे सब्जेक्ट, यहाँ पे बीएससी के साथ साथ अगर आपके पास बोटानी हो गया, जियोलॉजी हो गया, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, माइक्रो बायोलॉजी हो गया एंड फूड साइंस हो गया, इस टाइप का कोई भी क्वालिफिकेशन है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर वो भी आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आप देख सकते हो BE BTech in food science and food science and technology, agriculture engineering and दोस्तों बायोटेक्नोलॉजी, इनमें भी अगर आपका क्वालिफिकेशन है तब भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री डिपोट का पोस्ट है, इसमें आप लोगों को ग्रेजुएशन होना पड़ेगा विथ कंप्यूटर का नॉलेज, ठीक है, normal graduation with computer knowledge. And दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री हिंदी का जो पोस्ट है इसमें डिग्री इन हिंदी होना चाहिए सब्जेक्ट में, ठीक है, ग्रेजुएशन आपका हिंदी सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। एंड दोस्तों अगर आपका है तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो एज लिमिट यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो, जो सिविल इंजीनियर है इसमें मैक्सिमम एज यानी कि दोस्तों ट्वेंटी एट ईयर्स तक मैक्सिमम एज है तब अप्लाई कर सकते हो। स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री में ट्वेंटी फाइव ईयर्स मैक्सिमम है तब अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो junior engineering junior engineer electrical mechanical engineering है इसमें आप लोगों को ट्वेंटी एट ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो। जो असिस्टेंट ग्रेड थ्री का पोस्ट है, जनरल हो गया, अकाउंटेंट हो गया, टेक्निकल हो गया, डिपोट हिंदी, इन सब में दोस्तों एटीन ईयर्स से लेकर ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हो। एटीन ईयर्स में ग्रेजुएशन नहीं होता है, यानी कि आप मान सकते हो कि ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड दोस्तों असिस्टेंट ग्रेड थ्री का जो हिंदी का पोस्ट है इसमें आप लोग को ट्वेंटी एट ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो आपका सैलरी मिलेगा अगर आप सिविल इंजीनियर में अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे thirty four thousand starting salary होगा, one lakh three thousand four hundred तक आपका सैलरी मिलेगा। स्टेनोग्राफर में अगर आप अप्लाई करोगे thirty thousand five hundred स्टार्टिंग सैलरी होगा एंड दोस्तों eighty eight thousand one hundred तक आपका सैलरी पहुंचने वाला है। अगर आप अप्लाई करते हो जो junior engineer electrical and mechanic में, इसमें दोस्तों thirty four thousand starting salary होगा एंड दोस्तों आपका जो सैलरी होगा one lakh three thousand four hundred तक आपका पहुंचने वाला है। एंड दोस्तों यहाँ पे असिस्टेंट ग्रेड थ्री का जितना भी पोस्ट है इसमें आपको जो सैलरी मिलेगा twenty eight thousand two hundred starting salary, seventy nine thousand two hundred तक आपका सैलरी पहुंचने वाला है। जब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे तो आप लोग को एप्लीकेशन फीस भी देना होगा। अगर आप general, E W S and OBC candidate हो तो आप लोग को five hundred rupees application fees देना होगा। अगर आप S T, S C and women candidate, ये जो फीमेल कैंडिडेट है वो किसी भी कास्ट का क्यों ना हो, आप लोग को कोई भी फीस देने की जरूरत नहीं है। यानी कि S T, S C, O B C, women and ex serviceman वाला कैंडिडेट कोई भी एप्लीकेशन फीस देने की जरूरत नहीं है। General, E W S and O B C candidate को फाइव हंड्रेड रुपीज़ देना होगा, जो कि आपको ऑनलाइन पे करना होगा, जो कि यहाँ पे debit card, credit card, net banking, UPI के थ्रू आप पे कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो अप्लाई स्टार्ट हो रहा है दोस्तों सिक्स सितंबर दो हज़ार बाईस से अप्लाई स्टार्ट होगा। लास्ट डेट जो है फाइव, फाइव अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक इस पोस्ट के लिए अप्लाई होने वाला है, ठीक है। अप्लाई, अप्लाई करने से पहले ऑफिशियली जो जारी हुआ Advertisement यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अप्लाई लिंक यहाँ पे ही मिलेगा, आप अपने मोबाइल से भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। मैं आप लोगों को जो ऑफिशियली आया है Advertisement उसको भी एक बार दिखा देता हूँ, तब आपको ज़्यादा जरूर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है ऑफिशियली जो जारी हुआ Advertisement, ठीक है। इसको आप खुद एक बार चेकआउट जरूर कर लेना, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जो करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक प्रोवाइड करा जाएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, जय हिंद।